डाइरेक्टर मिलाप जावेरी ने लॉक्टाउन के बीच अपनी अपक्मिंग फिल्म सत्यमेव जयते दो की स्क्रिप्ट को निखारने में वक्त बिताया इस फिल्म में जॉन अबराहम लीड रोल में होंगे और इस बार लखनव से ब्रश्टाचार को खत्म करेंगे मेकर्ज ने फिल्म की रिलीज डेट का एलान कर दिया है इसके साथ ही फिल्म का पहला पोस्ट भी जारी किया है जॉन अबराहम ने अपने सोशल मीडिया पर के जरिये फिल्म पोस्ट शेयर किया है इसमें जॉन अबराहम काफी दमदार लुक में दिखाई दे रहे हैं इसमें उन्होंने भगत सिंग स्टाइल में मूंचे रखी हुई हैं और कंद में पर हल रखकर हाथ में पकड़ा हुआ है उनके शरीर पर जक्म के गहरे निशान भी दिख रहे हैं सत्यमेव जयते दो अगले साल इद के मौके पर रिलीज होगी जॉन ने पोस्टर शेयर करते हुए लिखा जिस देश की में यागंगा है वहां खून भी तिरंगा है सत्यमेव जयते इद 2021 में बारह मई को सिनेमा घरों में रिलीज होगी फिल्म में जॉन अबराहम के अपॉजित दिव्या खुसला कुमार भी होंगी फिल्म को रिज और एम में एंटरेटिनमेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं साल 2018 में मिलाप और जॉन ने सत्यमेव जयते बनाई थी फिल्म को सक्सेस्फुल हुई थी फिल्म में जॉन अबराहम के साथ आईशा शर्मा थी जिनकी परफॉर्मेंस को कापी सराहा गया था इस फिल्म की कहानी मुंबाई में हो रहे ब्रश्टाचार के खिलाफ नेताओं उद्योगपतियों और आम लोगों से लड़ते हैं इस बार की कहानी मुंबाई से शिफ्ट होकर लखनव पहुंच गई है अब जॉन लखनव में ब्रश्टाचार खिलाफ लड़ते हुए दिखाई देंगे